हेलो गाइस, आप लोगों को बताना चाहूँगा जो लोग भी Ranchi University रांची के पीजी डिपार्टमेंट में एडमिशन के लिए Chancellor Portal में फॉर्म अप्लाई किए थे तो उन लोगों का merit list जारी कर दिया गया है। तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि कहां पर से आप लोग को merit list देखना है, कहां पर जाना है merit list देखने के लिए, और आप लोग किस तरह से एडमिशन लेंगे जिन लोगों का merit list में नाम आ चुका है, और कहाँ पर आप लोग ऐडमिशन फी पेमेंट करेंगे, ऑनलाइन पेमेंट करेंगे या फिर ऑफलाइन पेमेंट करेंगे, सारा जानकारी मैं आप लोग इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। Ranchi University PG department का merit list की बात करें तो आप लोग को साफ साफ बताना चाहूँगा, यहाँ पर कोई भी ऑनलाइन या फिर कोई भी सोशल मीडिया पे merit list जारी नहीं किया जाता है। आप लोगों को अपने डिपार्टमेंट यानी कि Ranchi University रांची के पीजी डिपार्टमेंट के अपना जो भी सब्जेक्ट होगा उस डिपार्टमेंट में जाकर के आप लोगों को अपना merit list देखना होगा। वहाँ पर आप लोगों को बाहर में मिलेगा एक नोटिस बोर्ड, ठीक है, तो उसी नोटिस बोर्ड में लगा हुआ है merit list, तो वहाँ पर जाकर के आप लोग देख पाएंगे और देख सकते हैं। और जो लोग ऑनलाइन देखना चाहते हैं या फिर दूर में रहते हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगा, जो कि कुछ ही सब्जेक्ट के लिए है, सभी सब्जेक्ट के लिए नहीं है, ठीक है, उन लोगों को बताना चाहूँगा मेरे एक Telegram Group है, उस ग्रुप में कुछ merit list अभी तक डाला गया है जो कि आप ही लोगों में से कोई डाले हुए हैं, ठीक है, जो लोग भी देखने गए थे और वो अपने मोबाइल फोन में फोटो खींच करके मेरे Telegram Group में कुछ सब्जेक्ट का merit list डाला हुआ है, तो वहां पर से भी कुछ सब्जेक्ट का आप लोग देख पाएंगे। तो उस Telegram Group का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहां पर से जाकर के आप लोग ज्वाइन कीजिए। और जिन लोगों का वहां पर नहीं मिलेगा तो उन लोगों को जाना होगा Ranchi University रांची के पीजी डिपार्टमेंट के जो भी सब्जेक्ट का डिपार्टमेंट होगा वहां पर जाकर के देखना होगा। और जिन लोगों का merit list में नाम आ चुका है वो लोग किस तरह से एडमिशन लेंगे, एडमिशन प्रोसेस क्या है, चलिए मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। तो एडमिशन प्रोसेस से पहले आप लोग को कुछ डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिखाना चाहूंगा जो कि आप लोग को लेकर के जाना है अपना एडमिशन के लिए। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ये कुछ डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट है जो कि आप लोगों को एडमिशन के टाइम लेकर के जाना है। तो देखिए ऊपर में लिखा हुआ है कि original with two set photocopy, यानी कि एक सेट तो आपका ओरिजिनल हो गया, उसके साथ दो सेट आप लोगों को फोटोकॉपी लेकर के जाना है, ठीक है। जरूरी नहीं कि दोनों सेट जमा हो, लेकिन एक सेट जमा होगा बट एक सेट अपने पास रखना भी जरूरी है, जिसके वजह से यहाँ पर दो सेट आप लोगों को फोटोकॉपी लेकर के जाना है और एक ओरिजिनल लेकर के जाना है, और जो भी आपसे मांगा जाएगा वही देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया है देखिए लिस्ट में कि application form of the chancellor portal, जो भी आप Chancellor Portal में फॉर्म अप्लाई किए थे तो वहां पर एक हार्ड कॉपी कंफर्मेशन पेज निकला था होगा या फिर आप लोग निकलवाए थे होंगे, तो वही कंफर्मेशन पेज लेकर के जाना है। उसके बाद देखिए मार्कशीट ऑफ क्लास टेंथ करके का, और देखिए यहाँ पर मार्कशीट ऑफ क्लास ट्वेल्थ, और यहाँ पर DSPMU लिखा हुआ है क्योंकि DSPMU का जो लिस्ट है वही मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आप लोग इग्नोर कीजिएगा, इसको आप लोग ध्यान नहीं दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए admit card of class twelfth लेकर के जाना है, मार्कशीट लेकर के जाना है, एडमिट कार्ड ऑफ ग्रेजुएशन लेकर के जाना है, ठीक है। मार्कशीट एंड एडमिट कार्ड दोनों लेकर के जाना है। और ग्रेजुएशन में जिन लोगों का सेमेस्टर वाइज था, अभी तो सेमेस्टर वाइज ही चल रहा है, तो यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा एडमिट कार्ड लास्ट सेमेस्टर का होना चाहिए और मार्कशीट जो कि पूरा ऑल ओवर मार्कशीट रहता है वो होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे में यहाँ पर दिया गया है कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, जिसको कि टी सी सी एल सी के नाम से जाना जाता है, और यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट और एक सर्टिफिकेट यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है, वो आप लोग को मैं बता दे रहा हूँ, कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी लेकर के जाना है अगर आपके कॉलेज के द्वारा दिया गया है तो। और फिर देखिए यहाँ पर दिया गया है कास्ट सर्टिफिकेट, आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट लेकर के जाना है, इनकम सर्टिफिकेट है तो लेकर के जाना है, और बीपीएल कोटा से अप्लाई किए थे तो बीपीएल सर्टिफिकेट भी लेकर के जाना होता है। उसके बाद देखिए आधार कार्ड और यहाँ पासपोर्ट साइज फोटो पाँच यहाँ पर लिखा गया है, लेकिन आप लोग को मैं बोलूँगा चार लेकर के जाइएगा तो भी हो जाएगा। उसके बाद देखिए E W S certificate for selected in E W S category, अगर आप लोग ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए अप्लाई किए थे और उसमें सेलेक्ट हो चुके हैं तो आप लोग ये सर्टिफिकेट भी लेकर के जरूर जाइएगा। और एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो आप लोग को मैं स्टेप बाय स्टेप बता दे रहा हूं ताकि आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन ना रहे कि किस तरह से कराना है, किस स्टेप के बाद क्या करना है। तो आप लोग को सबसे पहले अपना मेरिट लिस्ट में नाम देख लेना है। उसके बाद मैं जो भी डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट आप लोग को दिखाए, ये सारा डॉक्यूमेंट्स आप लोग को लेकर के जाना है। हो सके इसके अलावा भी कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगा जा सकता है, लेकिन जो मेन टाइप्स है वही डॉक्यूमेंट्स आप लोग को मैं दिखाया, जो कि आप लोगों से एडमिशन के टाइम मांगा ही जाएगा। उसके बाद देखिए वहां पर जा करके आप लोगों को अपना डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करा लेना है, अपना डॉक्यूमेंट्स जमा कर देना है। उसके बाद एक या दो दिन, ठीक है, लग जाता है। अगर ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स जमा हो जाती है तो दो दिन लग ही जाता है। तो एक या दो दिन के बाद आप लोगों को Chancellor Portal पे जाना है, जहां पर से आप लोग एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई किए थे। तो ये है Chancellor Portal, तो यहीं पर से आकर के आप लोगों को ऐडमिशन फी पेमेंट करना है, ठीक है। कोई भी यूनिवर्सिटी में या फिर कॉलेज में जाकर के जमा नहीं करना है, आप लोग को Chancellor Portal में आकर के जमा करना है। तो इसके लिए देखिए किस तरह से आप लोग पेमेंट करेंगे यहाँ पर। तो पेमेंट करने के लिए आप लोगों को नीचे आना है और यहाँ पर देखिएगा तो आप लोगों से मांगा जाएगा एक यूजर नेम एंड पासवर्ड, ठीक है। तो आप लोग जब फॉर्म अप्लाई किए थे तो उस टाइम आप लोग एक यूजर नेम एंड पासवर्ड बना लिए थे। अगर आप लोग कैफे से अप्लाई किए थे तो आप लोगों को कैफे वाला बना करके दे दिया था। वही यूजर नेम एंड वही पासवर्ड डाल लेना है और यहाँ पर जो कैप्चा दिया गया है, छोटा है तो छोटा, बड़ा है तो बड़ा, यहाँ पर उतार लेना है जैसा है वैसा। उसके बाद देखिए दिया गया है नीचे में लॉगिन here, तो इसी पे टच करके आप लोगों को ऐडमिशन फी पेमेंट करना होता है। तो आप लोग भी कर सकते हैं, अपने मोबाइल फ़ोन से कर सकते हैं। मैं आप लोग के लिए एक वीडियो बना दिया हूं जिसमें कि मैं स्टेप बाय स्टेप बताया हूं कि किस तरह से आप लोग अपना मोबाइल फ़ोन से अपना ऐडमिशन फी पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप लोग इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार जरूर देखिएगा ताकि आप लोग खुद से अपना ऐडमिशन फी पेमेंट कर सकते हैं अगर आपके पास एटीएम कार्ड या फिर नेट बैंकिंग है तो। उसके बाद अगला स्टेप जो है एडमिशन प्रोसेस का वो है आप लोगों को एक डाउनलोड करना है जो भी आप पेमेंट करेंगे उसका स्लिप, ठीक है। उस स्लिप को लेकर के अपने डिपार्टमेंट में जमा करना है। उसके बाद आप लोग का जो एडमिशन है वो कंप्लीट हो गया है, ठीक है। यानी कि इसके बाद आप लोग को कोई भी प्रोसेस नहीं करना है। उसके बाद आप लोग को जाना है क्लास करने। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को सारा जानकारी मिल गया होगा। अगर आप लोग को अभी भी कुछ भी डाउट है तो आप लोग मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं जो भी आपका डाउट होगा। और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए, क्योंकि मैं इसी तरह का आप लोग के लिए कॉलेज से रिलेटेड और जॉब से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता हूं, जिसमें कि आप लोग को मैं इन्फॉर्मेशन भी देता हूं और प्लस आप लोग को भरने के लिए भी बताता हूं कि क्या कैसा करना है, प्रोसेस भी बताता हूं। इतना करके रखिए और आप लोग को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।